So good morning guys, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 16 जून के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में विश्व बुजुर्ग दुर्व्यवहार जागरूकता दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 15 जून को। तो बुजुर्ग व्यक्तियों के द्वारा सहन किए गए दुर्व्यवहार, भेदभाव और उपेक्षा के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए हर साल 15 जून को world elder abuse awareness day के रूप में मनाया जाता है। और इस बार की थीम क्या है? थीम तो वैसे काफी बड़ी है, closing the circle, addressing gender biased violence in older age policy, law and evidence based response. तो थीम आपको ध्यान नहीं रखनी है, इतनी बड़ी थीम आपसे नहीं पूछेंगे। लेकिन बुजुर्गों से संबंधित एक और दिवस होता है, अंतर्राष्ट्रीय वृद्ध जन दिवस, international day of older person, वो मनाते हैं हम 1 अक्टूबर को। बाकी जून में अभी कौन-कौन से डे मनाए हमने? 1 जून को वर्ल्ड मिल्क डे मनाया, 3 जून को वर्ल्ड बाइसिकल डे, 5 जून को वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे, 7 जून को विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस, 8 जून को विश्व महासागर दिवस यानी कि वर्ल्ड ओशियन डे, 8 जून को ही वर्ल्ड ब्रेन ट्यूमर डे, 12 जून को विश्व बाल श्रम निषेध दिवस, 13 जून को अंतर्राष्ट्रीय रंगहीनता जागरूकता दिवस यानी कि इंटरनेशनल एल्बिनिज्म अवेयरनेस डे, और 14 जून को वर्ल्ड ब्लड डोनर डे के रूप में मनाया। तो जून के ये इंपॉर्टेंट डेज हैं, इनको ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, हाल ही में हरियाणा सरकार ने अपने पद्म पुरस्कार विजेताओं को कितनी मासिक पेंशन देने की घोषणा की? तो आंसर होगा 10,000 रुपए। तो अभी हरियाणा के मुख्यमंत्री जो है मनोहर लाल खट्टर, उन्होंने राज्य के पद्म पुरस्कार विजेताओं को हर महीने 10,000 रुपए पेंशन देने की घोषणा की है। पेंशन के अलावा उन्हें राज्य सरकार की वॉल्वो बस सेवा में मुफ्त यात्रा सुविधा भी दी जाएगी। अच्छा, पद्म पुरस्कारों की बात करते हैं 2023 में, तो कितने व्यक्तियों को दिया गया? 106 को। इस बार भारत रत्न नहीं मिला, पद्म पुरस्कार दिए गए 106 को, जिसमें से पद्म विभूषण 6 लोगों को, पद्म भूषण 9 को और पद्मश्री 91 को। अब देखो, पद्म विभूषण जरूर याद रखने हैं आपको, जो 6 व्यक्ति हैं उनके नाम क्या-क्या हैं? बालकृष्ण विट्ठल दास जोशी, मरणोपरांत मिला इनको, ये वास्तुकला से संबंधित थे, आर्किटेक्ट थे। एक थे जाकिर हुसैन जो कि तबला वादक हैं। एक है एस एम कृष्णा, ये कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं और जब मनमोहन सिंह की सरकार थी उस समय ये विदेश मंत्री थे। एक है दिलीप महालनोबिस, ओ आर एस का जनक इनको कहा जाता है। एक है श्रीनिवासन वर्धन, ये भारतीय अमेरिकी गणितज्ञ हैं। और एक है मुलायम सिंह यादव, समाजवादी पार्टी के संस्थापक थे और उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री रहे मुलायम सिंह यादव। वैसे मरणोपरांत मिला इनको पद्म विभूषण। तो ये नाम तो आप जरूर से याद रखना। और हरियाणा सरकार जो पद्म पुरस्कार विजेता हैं हरियाणा राज्य के, उनको हर महीने 10,000 रुपए की पेंशन देना स्टार्ट करेगी, ये पॉइंट ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे।
चलिए फिर बताइए, हाल ही में जारी कम्युनिटी स्पिरिट इंडेक्स 2023 में किस शहर को दुनिया का सबसे अनुकूल शहर बताया गया? तो आंसर होगा टोरंटो। तो अभी कम्युनिटी स्पिरिट इंडेक्स 2023 जारी हुआ, जिसमें दुनिया के सबसे फ्रेंडली और दुनिया के सबसे अनफ्रेंडली शहरों की लिस्ट जारी की गई। तो हमसे तो प्रश्न में पूछा गया कि दुनिया का सबसे अनुकूल शहर, फ्रेंडली सिटी, ये कौन सा बताया गया? तो आंसर होगा टोरंटो। वहीं घाना को सबसे अनफ्रेंडली शहर बताया गया और इस लिस्ट में भारत के मुंबई और दिल्ली को भी शामिल किया गया, पर इन्हें दुनिया के अनफ्रेंडली लिस्ट में शामिल किया गया। तो फ्रेंडली सिटीज की लिस्ट जब हम देखते हैं तो उसमें टॉप पर टोरंटो है, दूसरे पे सिडनी है, तीसरे पे न्यूयॉर्क है। अनफ्रेंडली सिटीज की लिस्ट देखते हैं तो उसमें टॉप पे घाना है, सेकंड पे मोरक्को है, तीसरे पे मुंबई है और नई दिल्ली छठवें स्थान पर है। अनफ्रेंडली मतलब व्यवहारिक नहीं, अपने से अपने मतलब रखते हैं, अपना काम बनता भाड़ में जाए जनता। तो इन्होंने ये लिस्ट जारी की है। बाकी आप जानते हो अभी वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स आया था, उसमें भारत 126 नंबर पर है, तो टॉप पे फिनलैंड है। वैश्विक आतंकवाद सूचकांक में टॉप पे अफगानिस्तान है, तो भारत तेरहवां सबसे प्रभावित देश रहा। और अभी इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2022 आई, जिसमें कर्नाटक टॉप पर है और दुनिया के सबसे धनी शहरों की सूची में न्यूयॉर्क टॉप पर है। तो वर्ल्ड बैंक के रसद प्रदर्शन सूचकांक 2023, लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स 2023 में भारत की रैंक है 38 और सबसे ज़्यादा वाटर बॉडीज़ यानी कि जल निकाय ये किस राज्य में है? तो आंसर होगा पश्चिम बंगाल में, सबसे कम है सिक्किम में। और हुरुन ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स 2023 में भारत तीसरे स्थान पर है, पहले पे अमेरिका, दूसरे पे चाइना है। और देश में डिजिटल तरीके से लेन देन करने वाले शहरों की सूची में बंगलुरु टॉप पर है। और आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक में भारत 131 नंबर पर है, तो टॉप पे सिंगापुर है। बाकी वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2023 इसमें भारत 161 नंबर पर है, तो टॉप पे नॉर्वे है। इस इंडेक्स को जारी किया है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर ने। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट इंडेक्सेस हैं, इनको ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, हाल ही में किसे एनएचपीसी लिमिटेड यानी कि national hydro electric power corporation का निदेशक बनाया गया? तो आंसर होगा उत्तम लाल को। तो एनएचपीसी लिमिटेड ये भारत की प्रमुख जल विद्युत कंपनी है, जिसके अभी डायरेक्टर बन गए हैं उत्तम लाल। एनएचपीसी लिमिटेड की भी बात कर लें, स्थापना होती है 1975 में, हेडक्वार्टर हरियाणा में है और इसके एमडी सीईओ कौन है? राजीव कुमार विश्नोई है और डायरेक्टर बन गए हैं ये उत्तम लाल। बाकी अमित अग्रवाल का नाम इंपॉर्टेंट है, अभी UIDAI के सीईओ बने। और एक और अग्रवाल साहब हैं नितिन अग्रवाल, ये बीएसएफ के डायरेक्टर जनरल बने, जबकि जनार्दन प्रसाद ये जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के डायरेक्टर जनरल बने। तो ये नाम इंपॉर्टेंट है, बढ़ते हैं आगे।
फिर बताइए, अभी हाल ही में ईट राइट स्टेशन प्रमाणन प्राप्त करने वाला उत्तर पूर्वी रेलवे का पहला स्टेशन कौन सा बन गया? तो आंसर होगा गुवाहाटी रेलवे स्टेशन। तो ये जो टैग है ये देता कौन है? ईट राइट स्टेशन वाला टैग ये फसाई देता है, Food Safety and Standard Authority of India. और इसने अभी यात्रियों को हाई क्वालिटी और पौष्टिक भोजन उपलब्ध कराने के लिए गुवाहाटी रेलवे स्टेशन को ईट राइट स्टेशन प्रमाण पत्र से सम्मानित किया है। और ये टैग पाने वाला ये पूर्वोत्तर भारत का पहला रेलवे स्टेशन बना है, ये ध्यान रखना। पर अगर आपसे मान लो एग्जाम में पूछ ले कि भारत का पहला कौन सा था रेलवे स्टेशन जिसे ये टैग मिला था ईट राइट स्टेशन वाला, तो आंसर होगा मुंबई सेंट्रल रेलवे स्टेशन। और पूर्वोत्तर भारत का पूछेंगे तो ये गुवाहाटी रेलवे स्टेशन है। अच्छा, अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए कि Food Safety and Standard Authority of India के द्वारा फाइव स्टार रेटिंग वाली उत्तर प्रदेश की पहली जेल कौन सी बनी थी, तो आंसर होगा फर्रुखाबाद जेल। और दूसरी बनी थी बुलंदशहर जेल। देखो, Food Safety and Standard Authority of India की बात करें तो इसकी स्थापना 2006 के अधिनियम से 2008 में होती है, नई दिल्ली में मुख्यालय है। और अभी इसके नए सीईओ बने थे, उनका नाम है गंजी कमला वी राव, इसी साल बने थे 2023 में। अच्छा, मान लो अगर मैं आपसे पूछूं कि नॉर्थ ईस्ट फेस्टिवल का दसवां संस्करण अभी दिसंबर 2022 में हुआ था, कहां पे? नई दिल्ली में। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं कि अभी उत्तर पूर्वी राज्य की पहली वंदे भारत ट्रेन ये कहां से कहां चली? असम में गुवाहाटी से पश्चिम बंगाल के न्यू जलपाईगुड़ी तक। अच्छा, रेलवे स्टेशन से एक प्रश्न याद आ रहा है कि मुंबई के चर्च गेट रेलवे स्टेशन का नाम बदल के किन के नाम पे रखा गया? तो आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर के नाम पे, यानी कि आंसर होगा सी डी देशमुख। और बताओ दुनिया का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म ये कहाँ पे बना है? कर्नाटक के हुबली में जो श्री सिद्ध रुदा रेलवे स्टेशन है वहां पे, इसकी लंबाई है 1507 मीटर। तो ये पॉइंट्स ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए, हाल ही में पहला खेलो इंडिया जनजातीय खेल महोत्सव का आयोजन ये कहाँ पे किया गया? तो आंसर होगा उड़ीसा में। तो अभी पहली बार खेलो इंडिया जनजातीय खेल महोत्सव का आयोजन ये किया गया, कहाँ पे? उड़ीसा की कैपिटल भुवनेश्वर में। और इसमें ओवरऑल पहले स्थान पे रहा है उड़ीसा, दूसरे स्थान पे रहा है कर्नाटक। इसमें 5000 जनजातीय एथलीटों ने पार्टिसिपेट किया और इसमें छह खेल शामिल थे। कौन कौन से? Kho kho, football, rugby, kabaddi, hockey और वॉलीबॉल। तो ये ध्यान रखना। बाकी देखो, खेलो इंडिया से आपको जरूर याद आएगा, अभी खेलो इंडिया यूथ गेम्स हुआ था जो कि इसका पांचवा संस्करण था, मध्य प्रदेश में हुआ था, जिसका मैस्कॉट शुभंकर था आशा। और इसमें पहले स्थान पे महाराष्ट्र था और अभी खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स भी हुआ था, जो कि इसका तीसरा संस्करण था, उत्तर प्रदेश में हुआ था। और इसका मैस्कॉट शुभंकर क्या था? जीतू, जो रिप्रेजेंट करता है बारासिंगा को। और इसमें टॉप पे पंजाब यूनिवर्सिटी रही, सेकंड पे गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी और तीसरे पे जैन यूनिवर्सिटी रही। तो ये ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में सर्वे वेसल्स लार्ज प्रोजेक्ट का चौथा जहाज कौन सा है जिसे अभी चेन्नई में लॉन्च किया गया? तो आंसर होगा संशोधक। तो एस वी एल यानी कि सर्वे वेसल्स लार्ज प्रोजेक्ट के तहत चार जहाज लॉन्च हो चुके हैं। इनके नाम हैं संध्याक, निर्देशक, इक्षक और अभी चौथा भी आ गया है संशोधक। और इसे कट्टुपल्ली चेन्नई में लॉन्च किया गया। इसे बनाया है लार्सन एंड टुब्रो कंपनी ने। अच्छा, ये तो जहाज की बात हो गई। आपको याद है प्रोजेक्ट 75 के तहत कितनी पनडुब्बियों का निर्माण हो रहा है? छह पनडुब्बियों का। और ये प्रोजेक्ट है भारत और फ्रांस के बीच में। छह पनडुब्बियां कौन कौन सी है? I N S Kalvari, I N S Khanderi, I N S Karanj, I N S Vela और I N S Vagsheer. I N S Vagsheer आनी बाकी है, बाकी सब आ चुकी है। और वैसे भारत का पहला स्वदेशी विमान वाहक पोत कौन सा है? I N S Vikrant, जिसे कोच्चि से लॉन्च हुआ था 2 सितंबर 2022 को। अच्छा, वरुणास्त्र के बारे में आप लोगों ने पढ़ा था, ये क्या है? हैवी वेट टॉर्पीडो है वरुणास्त्र। तो इसका तो उत्तर हो जाएगा संशोधक, ये आप ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में पुलित्जर पुरस्कार विजेता उपन्यासकार जिनका नाम है कॉर्मैक मैकार्थी, इनका निधन हो गया, वे किस देश से थे? तो आंसर होगा अमेरिका। तो कॉर्मैक मैकार्थी यह अमेरिका के उपन्यासकार थे। इनके दो उपन्यास बहुत फेमस थे। एक था द रोड, जिसके लिए इन्हें 2007 में पुलित्जर पुरस्कार मिला था, और दूसरा था no country for old man, जिसके ऊपर एक फिल्म बनी थी जिसने 2007 में ऑस्कर पुरस्कार जीता था। पुलित्जर पुरस्कार यह अमेरिका के पत्रकारिता का सर्वोच्च पुरस्कार है और अभी इंटरनेशनल रिपोर्टिंग कैटेगरी में ये मिला था न्यूयॉर्क टाइम्स को। और प्रित्जकर पुरस्कार ये वास्तुकला में दिया जाता है और अभी ये मिला था सर डेविड चिपरफील्ड को। अगर मैं आपसे पूछूं अभी अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2023 किसने जीता? जॉर्जी गोस्पोडिनोव ने। ये बुल्गारिया के लेखक हैं और इन्हें इनके उपन्यास टाइम शेल्टर के लिए ये पुरस्कार मिला। तो ये भी ध्यान रखना। बढ़ते आगे। फिर बताइए, हाल ही में लंदन सेंट्रल बैंकिंग द्वारा governor of the year award से किसे सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा शक्तिकांत दास। तो आरबीआई के वर्तमान गवर्नर है शक्तिकांत दास, 25वें नंबर के गवर्नर हैं, जिनको अभी लंदन सेंट्रल बैंकिंग की ओर से गवर्नर ऑफ द ईयर का अवार्ड दिया गया है। अब दिया क्यों गया? तो इन्फ्लेशन मैनेजमेंट, कोविड नाइन्टीन महामारी और ग्लोबल क्राइसिस के दौरान भारत की बैंकिंग सिस्टम को बेहतरीन तरीके से संचालन के लिए उन्हें यह सम्मान मिला है। तो ये भी अच्छा प्रश्न है।
और आरबीआई के बारे में हम बात करेंगे अगले वाले प्रश्न में। तो अगला प्रश्न देखते हैं फिर। फिर बताइए, हाल ही में किस राज्य में आरबीआई का उप कार्यालय खोला गया? तो आंसर होगा नागालैंड में। तो अभी आरबीआई ने नागालैंड की जो कैपिटल है कोहिमा, वहां पे एक उप कार्यालय खोला है। तो आरबीआई के जो डेप्यूटी गवर्नर है माइकल देवव्रत पात्रा, उन्होंने कार्यालय का उद्घाटन किया जो उत्तर पूर्वी क्षेत्र में केंद्रीय बैंक की उपस्थिति का विस्तार करने में मदद करेगा। आपको बता दूं कि पूरे भारत में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया इसके टोटल 29 क्षेत्रीय कार्यालय हैं, यानी कि रीजनल ऑफिसेज हैं, जिनमें से अधिकांश राज्यों की राजधानियों में स्थित हैं। देखो, आरबीआई की स्थापना होती है 1 अप्रैल 1935 में, हेडक्वार्टर मुंबई में है। और आरबीआई की स्थापना किस समिति की सिफारिश पे होती है? यंग हिल्टन आयोग। राष्ट्रीयकरण इसका हुआ 1 जनवरी 1949 में। गवर्नर हैं शक्तिकांत दास, 25वें नंबर के हैं। पहले ब्रिटिश गवर्नर थे ऑसबॉर्न स्मिथ, पहले इंडियन गवर्नर थे सी डी देशमुख, जिनके नाम पे मुंबई के चर्च गेट रेलवे स्टेशन का नाम रखा गया। और ये जो आप देख रहे हो ये आरबीआई का लोगो है, इसमें एक पेड़ है, पाम ट्री, ताड़ का पेड़, और एक जानवर है रॉयल बंगाल टाइगर। और अभी आरबीआई ने 100 डेज 100 पेज अभियान शुरू किया। आरबीआई ने वित्तीय समावेशन के लिए अंतर्दृष्टि डैशबोर्ड लॉन्च किया। और आरबीआई के अनुसार लगातार तीसरे साल बाजार उधारी में पहले स्थान पर तमिलनाडु है। आरबीआई ने डेटा सेंटर और साइबर सुरक्षा प्रशिक्षण संस्थान स्थापित किया भुवनेश्वर में। और आरबीआई ने नागरिकों को डिजिटल भुगतान से जोड़ने के लिए हर पेमेंट डिजिटल अभियान शुरू किया। अच्छा, अब हम कल के current affairs का क्विक रिवीजन करेंगे। तो पहला प्रश्न पूछा था कि इकबाल मसीह पुरस्कार 2023 किसने जीता? ललिता नटराजन ने। फिर आपसे पूछा विश्व रक्तदाता दिवस कब मनाया गया? 14 जून को। फिर आपसे पूछा अभी किस पूर्व मुख्य न्यायाधीश ने कानूनी सहायता प्रदान करने के लिए इंडिया लीगल एप्लीकेशन को लॉन्च किया? तो एम एन वेंकट चलैया। फिर आपसे पूछा अभी किस आईआईटी ने भारत का पहला डाईमिथाइल ईथर ईंधन चालित ट्रैक्टर इंजन का निर्माण किया? आईआईटी कानपुर। फिर पूछा अभी हाल ही में जारी सिपरी की ईयर बुक 2023 की रिपोर्ट के अनुसार सर्वाधिक परमाणु शस्त्र ये किस देश के पास है? रशिया के पास। फिर पूछा 2023 में स्क्वैश विश्व कप ये कहाँ पे आयोजित किया गया? चेन्नई में। अगला प्रश्न पूछा यूईएफए चैंपियंस लीग का खिताब किसने जीता? मैनचेस्टर सिटी ने। फिर पूछा हाल ही में जारी फॉर्ब्स की वैश्विक सूची ग्लोबल 2000 में रिलायंस इंडस्ट्रीज कौन से स्थान पर है? 45 नंबर पे है। फिर पूछा अभी ग्रीन पीस इंडिया की स्पेयर द एयर नाम से एक रिपोर्ट आई है, उसमें भारत का कौन सा शहर सबसे प्रदूषित है? बंगलुरु।
और सबसे आखिरी प्रश्न था कि भारत में एक लाख रुपए प्रति शेयर मार्क को छूने वाला पहला स्टॉक कौन सा बन गया? तो आंसर होगा एमआरएफ। और गाइज अगर अभी तक वीडियो को आपने लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कर देना और दोस्तों के साथ में शेयर करना। बाकी इनकी Quiz बना करके अपलोड कर दी गई है आपकी crack exam application पे, वहीं पे इनके PDF भी आपको मिल जाएगी। अब होमवर्क प्रश्न देखते हैं और सेशन एंड करते हैं। तो कल के वीडियो में आपसे पूछा था कि हमारे पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह को किसने लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया, तो आंसर होगा यूके ने। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया। अब ये रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।